Hello everyone, welcome to my YouTube channel Pharma Researcher. So आज है day 28 daily pharma MCQ dose series का, जिसमें हम डेली के 10 एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करते हैं with detailed explanation and additional information, जो कि आपके सभी फार्मेसी रिलेटेड एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। सो, पहला क्वेश्चन है, belladonna is a perennial herbaceous plant which is also known as. So belladonna को और किस नाम से जाना जाता है? So it is also known as deadly nightshade. So इसमें आपका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं बेलेडोना के बारे में अदर इंपॉर्टेंट चीज़ें जो एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसमें कौन सा पार्ट प्लांट का यूज़ किया जाता है? तो इसमें आपका ड्राइड लीव्स यूज़ किए जाते हैं, एज वेल एज इसमें एरियल अदर एरियल पार्ट्स जो होते हैं प्लांट के, उनका यूज़ भी इसमें किया जाता है। अब इसके बोटेनिकल नाम के ऊपर क्वेश्चन बनता है। बोटेनिकल नाम है इसका Atropa belladonna. Atropa belladonna is the botanical name. And ये एट्रोपा बेलाडोना किसके लिए है? It is for European belladonna. ठीक है, यूरोपियन बेलाडोना को बेलाडोना जो है वो आपका होता है एट्रोपा बेलाडोना से। वहीं दूसरी बात करूं तो इसमें आपका ऑब्टेन होता है एट्रोपा एक्यूमिनाटा से भी। It is also obtain from Atropa acuminata, जो कि आपका होता है इंडियन बेलाडोना। सो इन दोनों के ऊपर क्वेश्चन आता है कि आपका इंडियन बेलाडोना का बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, सो वो है आपका एट्रोपा एक्यूमिनाटा, जबकि यूरोपियन बेलाडोना का क्या सोर्स है आपका एट्रोपा बेलाडोना। देन इसके बाद इसकी फैमिली की बात करूं, सो फैमिली जो है इसकी that is Solanaceae, family is Solanaceae. So family के ऊपर भी क्वेश्चन इसमें बनता है। देन इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें आती है केमिकल कंस्टिट्यूएंट। इसमें कौन से केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट होते हैं? तो इसमें टोटल अल्कलॉइडल कंटेंट की बात करूं बेलाडोना में, तो वो आपका 0.4 से लेके 1% तक इसमें आपका टोटल अल्कलॉइडल कंटेंट जो है बेलाडोना में प्रेजेंट होता है। और इसका जो मेन अल्कलॉइड होता है वो आपका होता है हायोसाइमिन। हायोसाइमिन जो है वो इसका मेन अल्कलॉइड होता है। एंड हायोसाइमिन की जो रेसमिक फॉर्म होती है दैट इज़ एट्रोपिन। ठीक है, it is also contain, it is also an important chemical constituent of belladonna. इसके अलावा इसमें जो अदर केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट होते हैं वो आपका वेलाडोनिन आ जाता है, स्कोपोलेटिन आ जाता है, hyoscine, pyridine, N methyl pyrroline. So ये डिफरेंट है। मेन जो इसमें आपको याद रखना है वो रखना है आपको लीवो हायोसाइमिन एंड एट्रोपिन। एट्रोपिन क्या है? रेसमिक मिक्सचर है किसका? हायोसाइमिन का। तो ये चीज़ें आपको दो याद रखनी है। इसके अलावा यूजेस के ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन बनता है। तो इसके जो यूजेस हैं, it is used as parasympatholytic, पैरासिम्पैथोलाइटिक ड्रग है ये एंड इसमें एंटी कोलिनर्जिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है। It contains anti cholinergic properties and जो भी हमारी बॉडी में डिफरेंट टाइप्स की सिक्रीशंस होती हैं, जैसे कि आपका स्वेट हो गया, सलाइवा हो गया या फिर गैस्ट्रिक जूस हो गए, तो इन सभी टाइप्स की जो सिक्रीशंस हैं इनको रिड्यूस भी किया जाता है इससे बेलेडोना की हेल्प से। एंड ऑल्सो इसमें जो केमिकल कंस्टेंट एट्रोपिन है, ठीक है, वो आपका यूज़ होता है as an antidote in opium and chloral hydrate poisoning. Basically जो आपका बेलेडोना है, बेलेडोना ही आपका opium and chloral hydrate poisoning में यूज़ किया जाता है। तो ये इसके डिफरेंट यूजेस हैं। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। So the question is the middle protective covering layer of the brain is. So brain की जो मिडल प्रोटेक्टिव कवरिंग लेयर होती है वो कौन सी होती है? तो ये आपकी होती है अरेक्नॉइड मैटर। सो इसमें आपका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है। तो इसमें मेनली तीन लेयर्स आपको देखने को मिलेंगी। एक आपकी आ जाती है इनर लेयर, दूसरी आपकी आती है मिडल लेयर एंड तीसरी आपकी आती है आउटर लेयर। तीनों के बारे में पता होना चाहिए। मिडल हमने देख लिया कौन सी है, अरेक्नॉइड मैटर, जबकि जो इनर लेयर होती है वो आपकी होती है पिया मैटर एंड जो आपकी आउटर लेयर होती है वो आपकी होती है ड्यूरा मैटर। तो ये तीनों लेयर्स के नाम आपको पता होने चाहिए। इसके ऊपर अदर वे में दूसरी लेयर के ऊपर भी क्वेश्चन जो है वो बनेगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है calcitonin is secreted by. So calcitonin जो है वो किस ग्लैंड के थ्रू सिक्रीट होता है? तो कैल्सीटोनिन जो है वो आपका थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर है। इसमें अदर ग्लैंड्स की बात करें, लाइक आपका आ गया पिट्यूटरी ग्लैंड। तो पिट्यूटरी ग्लैंड दो पार्ट होते हैं इसके, एंटीरियर पिट्यूटरी एंड दूसरा आपका आता है पोस्टीरियर पिट्यूटरी। ये दोनों ही जो अलग-अलग पार्ट्स हैं इनसे आपके डिफरेंट हार्मोन्स जो हैं वो सिक्रीट होते हैं। अगर मैं इंटीरियर पिट्यूटरी की बात करूं तो इसमें आपका ग्रोथ हार्मोन आ जाता है, प्रोलैक्टिन आ जाता है, एड्रेनोकोर्टिकोट्रोपिक हार्मोन आ जाता है जो कि आपका शॉर्ट फॉर्म में A C T H, adrenocorticotropic hormone. Then thyroid stimulating hormone, thyroid stimulating hormone ये भी आपका कौन सिक्रीट करता है, एंटीरियर पिट्यूटरी। इसके अलावा आपके जो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स होते हैं एंड ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन, वो भी आपके एंटीरियर पिट्यूटरी से ही सिक्रीट होते हैं।
देन दूसरा पार्ट है पिट्यूटरी ग्लैंड का, वो है आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी। इससे कौन कौन से हार्मोन सिक्रीट होते हैं, तो इसमें आपका आ जाता है ऑक्सीटोसिन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन बना हुआ है। देन इसके अलावा एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो कि आपका है वेसोप्रेसिन, तो ये भी आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी से सिक्रीट होता है। ऑक्सीटोसिन के ऊपर भी क्वेश्चन बना हुआ है, वेसोप्रेसिन के ऊपर भी क्वेश्चन बनता है, प्रोलैक्टिन के ऊपर भी। मीन्स ये आपका जो सिक्रीशन वाला है पार्ट, इसके ऊपर डेफिनेट डेफिनेट क्वेश्चन जो है वो बनते हैं। सो ये सारे आपको पता होने चाहिए। इसमें डायरेक्टली पूछा जाता है कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी से कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है, तो इस वे में इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है। देन नेक्स्ट आपका थायराइड, जिसमें हमने एक देख लिया कैल्सीटोनिन। अदर जो हार्मोन्स इसमें सिक्रीट होते हैं उसमें आपका आ जाता है थायरोक्सिन एंड ट्राई आइडोथायरोनिन। जो आपका थायरोक्सिन है वो आपका होता है टी फोर एंड जो आपका ट्राई आइडोथायरोनिन है वो आपका होता है टी थ्री। तो ये इसमें इंपॉर्टेंट है। देन इसके बाद बात करें पेनक्रियाज की, तो जो आपका पेनक्रियाज है ये आपका इंसुलिन सिक्रीट करता है एज वेल एज ग्लूकागोन। ठीक है, इंसुलिन जो है वो बीटा सेल से सिक्रीट होता है, ग्लूकागोन जो है वो आपका अल्फा सेल से सिक्रीट होता है। तो ये दोनों भी आपके इंपॉर्टेंट हैं। देन इसके बाद में आपका आता है adrenal gland. So adrenal gland further दो टाइप्स में, एड्रेनल कोर्टेक्स आ जाता है इसमें एक पार्ट, दूसरा आपका आ जाता है medulla. Adrenal cortex and medulla. Adrenal cortex जो है उसमें आपके ग्लूकोकोर्टिकोइड्स आ जाते हैं, ठीक है, इसमें आपके ग्लूकोकोर्टिकोइड्स आ जाते हैं एंड मिनरलोकोर्टिकोइड्स। ग्लूकोकोर्टिकोइड्स में आपका हाइड्रोकोर्टिसोन, मिनरलोकोर्टिकोइड में आपका एल्डोस्टेरोन। सो एल्डोस्टेरोन इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी इसमें जो आपके सेक्स स्टेरॉइड्स होते हैं, जैसे कि आपका डीहाइड्रो एपीएंड्रोस्टेरोन हो गया, वो भी आपका एड्रेनल कॉर्टेक्स से ही जो है वो सिक्रीट होता है। देन दूसरा पार्ट है एड्रेनल मेडुला। एड्रेनल मेडुला से जो जो हार्मोन सिक्रीट होते हैं उसमें आपका आ जाता है adrenaline and nor adrenaline. So ये दो आपके एड्रेनल मेडुला से सिक्रीट होते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट और है जहाँ से क्वेश्चन बनता है पिनियल ग्लैंड से। ठीक है, पिनियल ग्लैंड से कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है, तो इसमें आपका मेलेटोनिन जो है वो आपका सिक्रीट होता है किससे, पिनियल ग्लैंड से। सो ये एक इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा पॉइंट है।
सो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following active ingredients forms a froth when shaken with water. इनमें से कौन सा इंग्रेडिएंट जो है वो फ्रॉथ फॉर्म करेगा जब उसको वाटर के साथ शेक किया जाता है? तो ये आपका आता है सेपोनिन। ठीक है, सेपोनिन जैसे कि आपके सेपोनिन ग्लाइकोसाइड्स होते हैं तो उनको जब वाटर के साथ शेक किया जाता है तो ये फ्रॉथ यानी कि झाग जो है वो आपका फॉर्म कर देते हैं। सो, जो इसके लिए टेस्ट होता है वो आपका इस टेस्ट को कहा जाता है फ्रोथ फॉर्मेशन टेस्ट। ये इसमें इंपॉर्टेंट है। देन इसके अलावा सेपोनिन ग्लाइकोसाइड्स के लिए एक और टेस्ट होता है जो कि आपका होता है हेमोलाइसिस टेस्ट। कौन सा होता है? Haemolysis test. हेमोलाइसिस टेस्ट में क्या होता है, इसमें आपका सेपोनिन, जो भी सेपोनिन ग्लाइकोसाइड है या सेपोनिन अदर कोई इम्पॉर्टेंट ड्रग है तो उसको लिया जाता है। ठीक है, सेपोनिन ग्लाइकोसाइड को लिया जाता है एंड उसको ऐड किया जाता है ब्लड इन नॉर्मल सलाइन में। ठीक है, एक सॉल्यूशन आपका ब्लड इन नॉर्मल सलाइन, उस सॉल्यूशन में आपके सेपोनिन ग्लाइकोसाइड्स को ऐड कर दिया जाता है। देन इसको सेंट्रीफ्यूज किया जाता है। अगर आपके हेमोलाइसिस हो जाती है that will show the presence of saponin glycoside, लेकिन अगर हेमोलाइसिस नहीं होती है then that means there is no saponin glycoside. तो ये आपका दो टेस्ट रहते हैं, हेमोलाइसिस टेस्ट एंड दूसरा आपका फ्रोथ फॉर्मेशन टेस्ट, दोनों ही आपके सेपोनिन ग्लाइकोसाइड्स के लिए रहेंगे। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है match the following enzymes with their respective inhibitors. तो यहाँ पे डिफरेंट एंजाइम्स दिए गए हैं, इन एंजाइम्स के इनहिबिटर हमें यहाँ इनहिबिटर वाले कॉलम से आइडेंटिफाई करने हैं। सो फर्स्ट आपका आता है angiotensin converting enzyme. Angiotensin converting enzyme कौन सा है? सो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम आपका दैट इज एस इनहिबिटर्स। ठीक है, बेसिकली इसमें एस एंजाइम के इनहिबिटर्स फाइंड आउट करने हैं। तो एस इनहिबिटर्स आपके आ जाते हैं प्रिल वाले, ठीक है, जैसे एनालाप्रिल हो गया, कैप्टोप्रिल हो गया, तो ये आपके आते हैं एस इनहिबिटर्स। दैट मीन्स यहाँ पे कैप्टोप्रिल जो है वो आपका ऑप्शन ए के साथ जाएगा। देन दूसरा है एरोमेटेज। तो एरोमेटेज जो है वो आपका एरोमेटेज का इनहिबिटर होता है एनास्ट्रोजोल। तो इसमें आपका ये सेकंड जो है वो आपका क्यू ऑप्शन के साथ लग जाएगा। So that means captopril will be first and anastrozole will be second.
देन आपका है carbonic anhydrase inhibitor. So carbonic anhydrase आप डायूरेटिक्स में पढ़ते हैं, सो ये आपका आ जाता है एसिटाजोलामाइड, दैट मीन्स ये आपका आ जाएगा थर्ड पॉइंट। देन है आपका H M G coenzyme A reductase जो कि आपका रहता है लोवास्टेटिन, सो ये आपका बन जाएगा फोर्थ पॉइंट पे। सो ये इसका करेक्ट कॉम्बिनेशन रहेगा, means first will be with S, second will be with Q, third will be with P and fourth will be with R. So इसमें करेक्ट आंसर देखेंगे। सो फर्स्ट हमने देखा S, it will be here. Second हमने देखा क्यू, सो ये आपका बी ऑप्शन में आ गया, सो इसमें आपका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है which statement is not correct for flocculated suspension. Flocculated suspension के लिए इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है। So chances of cake formation are less, particle settle slowly, particles form a network और it is easy to redisperse. तो ये दो स्टेटमेंट्स हैं। तो इसमें first statement chances of cake formation are less, so flocculated suspension में केक फॉर्मेशन के चांसेस कम होते हैं, so this statement is correct. Then particles settle slowly, so इसमें रेट ऑफ सेडिमेंटेशन जो है वो स्लो नहीं होता, हाई रहता है, ठीक है, रेट ऑफ सेडिमेंटेशन इसमें हाई रहता है। Then particles form a network, so जो आपके पार्टिकल्स हैं, सॉलिड पार्टिकल्स हैं, वो एज फ्लॉक्स की फॉर्म में होते हैं, मीन्स नेटवर्क फॉर्म करते हैं, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट है। Then it is easy to redisperse, ठीक है, इनको डिस्पर्स करना जो है वो भी आपका ईजी रहता है। So this statement is also correct. So incorrect जो है वो आपकी आ जाएगी option number B, that is particle settle slowly. इसमें आपका क्वेश्चन जो है वो फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन के ऊपर भी बनता है एंड डी फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन के ऊपर भी क्वेश्चन जो है वो बनता है। डी फ्लोकुलेटेड के ऊपर हमने ऑलरेडी क्वेश्चन डिस्कस कर रखा है इसमें, सो उसी को अभी हम रिवाइज कर लेते हैं। सो, इसमें डिफरेंस ही देख लेते हैं, दोनों में सेम चीज़ें ही होती हैं लेकिन डिफरेंस होता है, ऑपोजिट वे में होती हैं। जो आपका फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन है इसमें आपके जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं वो आपके फ्लॉक्स की फॉर्म में होते हैं, मीन्स ग्रुप में होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे थर्ड पॉइंट दिया गया है कि पार्टिकल्स जो हैं वो नेटवर्क फॉर्म करते हैं, जबकि डीफ्लोकुलेटेड में जो पार्टिकल्स होते हैं वो एज एन इंडिविजुअल एक्ट करते हैं, ठीक है, इंडिविजुअल पार्टिकल्स इसमें रहते हैं। देन इसमें रेट ऑफ सेडिमेंटेशन की बात करूँ तो रेट ऑफ सेडिमेंटेशन फ्लोकुलेटेड में हाई रहता है एंड यहाँ पे आपका लो रहता है। हाई मीन्स फास्ट होगा एंड लो मीन्स स्लो होगा।
देन फ्लोकुलेटेड में थर्ड पॉइंट आपका रहेगा कि जो आपका सेडिमेंट है वो लूजली पैक्ड रहता है, सो हार्ड केक जो है वो आपका फॉर्म नहीं होता है, ठीक है। केक फॉर्मेशन जो है वो हार्ड नहीं होती है, इट विल बी लेस। जबकि आपका जो डीफ्लोकुलेटेड है उसमें जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं वो इंडिविजुअल पार्टिकल की तरह होते हैं, तो वो आपके जो भी वॉइड स्पेसेस हैं वॉइड स्पेसेस को फिल कर लेते हैं, लार्जर पार्टिकल्स के बीच में आ जाते हैं, एंड जो इसमें केक बनता है वो हार्ड केक बनता है जिसको रीडिस्पर्स करना जो है वो ईजी नहीं होता है। देन इसमें बायोअवेलेबिलिटी की बात करूँ तो इसमें आपकी बायोअवेलेबिलिटी लेस होती है, ठीक है। फ्लोकुलेटेड में बायोअवेलेबिलिटी विल बी लेस, जबकि डीफ्लोकुलेटेड में कंपेरेटिवली हाई बायोअवेलेबिलिटी होती है as compare to flocculated suspension. तो ये कुछ डिफरेंस पॉइंट्स हैं, इन्हीं के ऊपर जो है वो क्वेश्चन इसमें मोस्टली बनता है। सो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है standards of patent and proprietary medicine are contained in. Patent और प्रोप्राइटरी मेडिसिन के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो किस शेड्यूल में दिए गए हैं? So they are given in the schedule V of the drug and cosmetic rule. तो इसमें आपका ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। अदर शेड्यूल्स की बात करें जिसमें आपका आ गया शेड्यूल ओ। शेड्यूल ओ में आपके डिसइनफेक्टेंट फ्लूइड के स्टैंडर्ड्स दिए गए हैं। देन आता है आपका शेड्यूल पी। तो शेड्यूल पी किस बारे में है? तो शेड्यूल पी जो है वो आपका लाइफ पीरियड ऑफ ड्रग के बारे में है, ठीक है। लाइफ पीरियड ऑफ ड्रग जो है वो किसमें आता है? आपका शेड्यूल पी में आता है। देन बात करूँ शेड्यूल यू की, तो शेड्यूल यू जो है वो आपका किसके लिए है? Manufacturing raw material and analytical record of drugs के जो भी पर्टिकुलर्स होते हैं उसके रिगार्डिंग जो है वो आपका रहता है किसके लिए? मैन्युफैक्चरिंग आ गया आपका, रॉ मटेरियल आ गया एंड एनालिटिकल रिकॉर्ड, ठीक है। इन डिफरेंट पार्ट्स के लिए जो भी आपके पर्टिकुलर्स दिए जाते हैं वो आपके किसमें आते हैं? शेड्यूल यू में। सभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है typhoid is caused by. So typhoid जो है वो किस, उसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म कौन सा है? तो टाइफॉइड जो है वो आपका सेल्मोनेला टाइफी से कॉज होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है।
इसके अलावा कुछ other important causative organisms and diseases के बारे में देख लेते हैं। तो इसमें एक आपका आता है सिफिल्स, जिसके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन बनता है। तो सिफिल्स का जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है वो है आपका ट्रेपोनेमा पैलिडियम, ठीक है, ये इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है किसका, सिफिल्स का। देन दूसरी बात करें टाइफॉइड की, तो टाइफॉइड जो है, टाइफॉइड का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है आपका सेल्मोनेला टाइफी, जो कि हमने अब भी इस क्वेश्चन में देखा। इसके बाद हम देखेंगे ट्यूबरक्लोसिस के बारे में। ट्यूबरक्लोसिस भी काफ़ी बार मोस्ट ऑफ टाइम जो है वो ट्यूबरक्लोसिस भी पूछा जाता है। तो इसका जो आपका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है वो है आपका माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस या फिर माइकोबैक्टीरियम बोविडे। तो ये दोनों ही नामों से इसमें क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। देन इसके बाद अगर मैं बात करूँ कॉलेरा की, तो कॉलेरा का जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है that is Vibrio cholera. Then बात करूँ डिप्थेरिया की, डिप्थेरिया, तो डिप्थेरिया का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है कोरिने बैक्टीरियम डिप्थेरिया। इसके अलावा बात करूँ मैं स्कारलेट फीवर की, स्कारलेट फीवर की, स्कारलेट फीवर का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है स्टेफाइलोकोकस स्कारलेटिने। तो ये है आपका स्कारलेट फीवर का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट है आपका मेनिनगिटिस, जिसका है आपका नाइसीरिया मेनिनगिटिस। सो ये आपका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म मेनिनगिटिस। और ये जो मैंने आपके साथ डिस्कस की है ये आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं सारे के सारे ही। सो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है sterility testing of surgical suture material requires incubation for. So surgical जो टेस्टिंग होती है sterility testing surgical suture material की, उसमें इंक्यूबेशन पीरियड कितने दिनों का रहता है? तो स्टर्लिटी टेस्टिंग में आपका 14 डेज़ या फिर 2 वीक्स, ठीक है, 14 डेज़ और 2 वीक्स का जो है वो इंक्यूबेशन पीरियड रहता है। सो इसमें आपका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा। बात करूँ स्टर्लिटी टेस्टिंग की, तो स्टर्लिटी टेस्टिंग में मेनली आपको दो मेथड्स देखने को मिलेंगे स्टर्लिटी टेस्टिंग के लिए। फर्स्ट मेथड जो है वो आपका आता है मेम्ब्रेन फिल्टरेशन, मेम्ब्रेन फिल्टरेशन। दूसरा मेथड जो इसमें आपका आता है वो है आपका डायरेक्ट इनोकुलेशन।
तो ये दो मेथड आपके इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसमें क्वेश्चन बनता है कि मीडियम के ऊपर, ठीक है, स्टर्लिटी टेस्टिंग में कौन सा मीडियम जो है वो आपका यूज़ किया जाता है। सो स्टर्लिटी टेस्टिंग में एरोबिक कंडीशंस के लिए, ठीक है, डिफरेंट कंडीशंस के लिए होता है। फर्स्ट अगर मैं बात करूँ एरोबिक कंडीशंस की, तो एरोबिक में आपका जो यूज़ होता है दैट इज़ न्यूट्रिएंट ब्रोथ। दूसरा जो आपकी कंडीशन आती है वो आपकी आती है एन एरोबिक कंडीशन, ठीक है, एनारोबिक एंड एरोबिक दोनों में ही ये यूज़ किया जा सकता है। वो है आपका फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट, ठीक है, fluid thioglycolate aerobic and anaerobic condition दोनों में ही यूज़ किया जा सकता है। थर्ड जो है, थर्ड आपका एग्जाम्पल आएगा मीडियम का, वो है आपका सोयाबीन कैसीन डाइजेस्ट, ठीक है, ये आपका किसके लिए रहता है? ये आपका फंगाई एरोबिक के लिए रहता है, फंगाई एरोबिक के लिए। अब इसमें जो इंक्यूबेशन रहता है, जो कि ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इंक्यूबेशन आपका कितने दिनों के लिए रहता है? टू वीक्स के लिए रहता है, यानी कि फोर्टीन डेज़ के लिए रहता है। टेम्परेचर इसमें इंपॉर्टेंट है, टेम्परेचर जो है वो आपका thirty two thirty five degree Celsius रहता है। किसके लिए? फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम के लिए, ठीक है। फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मैंने आपको बताया जो कि एरोबिक एंड एनारोबिक दोनों के लिए है। एंड दूसरा टेम्परेचर इसमें आपको याद रखना है ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस तक, जो कि आपका रहता है सोयाबीन कैसीन डाइजेस्ट के लिए, जो कि आपका एरोबिक फंगाई के लिए मीडियम है। तो ये टेम्परेचर आपको याद रखना है, आपको इसमें इंक्यूबेशन पीरियड का टाइम याद रखना है। एंड दो मेथड जो मैंने आपको बताए, membrane filtration and direct inoculation, वो दोनों भी इंपॉर्टेंट है। सो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the dose for six month old infant of drug having adult dose of three hundred M G. इस क्वेश्चन में गिवन क्या है, अडल्ट डोज हमें दी गई है, इन्फेंट के बारे में बताया गया है उसकी एज कितनी है, ठीक है, एज जो है वो मंथ में दी गई है। सो मंथ में एज अगर दी गई हो एंड उस केस में अगर हमको चाइल्ड डोज कैलकुलेट करनी है, सो उस केस में आपका जो फार्मूला अप्लाई होता है वो आपका होता है फ्राइड रूल। कौन सा होता है? Fried rule. फ्राइड रूल के अकॉर्डिंगली जो आपका फार्मूला लगता है that is child dose is equal to age आपकी आ जाएगी मंथ्स में divided by one hundred and fifty multiply by adult dose.
ठीक है, ये इसमें सिंपल फार्मूला लगेगा। अब हमें एज मंथ में दी गई है सिक्स, डिवाइड करेंगे हम वन फिफ्टी से, मल्टीप्लाई बाय अडल्ट डोज हमें दी गई है थ्री हंड्रेड एम जी। सो काफ़ी सिंपल कैलकुलेशन होगी। This will be divided by two, six, one fifty multiply by two three hundred होता है, एंड सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू जो है वो आपका ट्वेल्व आ जाता है। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो आपका रहेगा option number D twelve M G. इसके अलावा जो चाइल्ड डोज की कैलकुलेशन के लिए डिफरेंट फार्मूलाज हैं डिफरेंट सिचुएशंस के लिए। अगर आपकी एज जो है, ठीक है, अगर आपकी एज ईयर्स में दी गई है उस केस में आपके दो फार्मूलाज जो हैं वो अप्लाई आप कर सकते हैं। फर्स्ट आता है आपका यंग्स यंग्स रूल, जिसमें आपकी चाइल्ड डोज होती है एज इन ईयर, एज किसमें है, age in year divided by age in year plus twelve multiply by adult dose. ये आपका किसमें आता है, यंग्स रूल के अकॉर्डिंगली। दूसरा फार्मूला जो एज इन ईयर अगर दी गई हो उस केस में वो आपका रहता है डिलिंग्स रूल। कौन सा रहता है, डिलिंग्स रूल। डिलिंग्स रूल के अकॉर्डिंगली जो चाइल्ड डोज है वो आपकी आएगी age in year divided by, यहाँ पे डायरेक्ट आपका ट्वेंटी से डिवाइड हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय अडल्ट डोज। ठीक है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। डिवाइड किससे करना है, यहाँ पे एज प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेंटी हो जाएगा। क्वेश्चन में अगर स्पेसिफाई किया होगा कि यंग्स रूल के अकॉर्डिंगली क्वेश्चन सॉल्व करना है, आंसर आपको फाइंड आउट करना है, तो आप यंग्स रूल के अकॉर्डिंगली करेंगे। अगर नहीं दिया है तो आप दोनों ही फॉर्मूला से आंसर जो है वो कैलकुलेट करके जो भी आपका अप्रोप्रिएट रहेगा वो आपका आंसर जो है वो रहेगा। एक फॉर्मूला आता है आपका, अगर आपका एज ना दे करके वेट दिया गया है पाउंड में, ठीक, एज ना दे करके वेट दिया है पाउंड में, उस केस में आपका जो फॉर्मूला अप्लाई होगा वो होगा आपका क्लार्क रूल। ठीक है, क्लार्क रूल के अकॉर्डिंगली जो चाइल्ड डोज है that is equal to weight in pound divided by one hundred and fifty multiply by adult dose. And दूसरा लास्ट फार्मूला जो हमने देखा वो था आपका फ्राइड रूल के अकॉर्डिंगली जो हमने यहाँ पे इस क्वेश्चन में अप्लाई किया है। देन इसके अलावा बॉडी सरफेस एरिया अगर दिया गया हो तो बॉडी सरफेस एरिया के लिए चाइल्ड डोज जो है वो आपकी होती है कि कितना आपका बॉडी सरफेस एरिया दिया गया है divided by one point seven three metre square, standard value आ जाएगी, multiply by adult dose. So इस फार्मूला से आप चाइल्ड डोज कैलकुलेट कर सकते हैं अगर बॉडी सरफेस एरिया दिया गया होगा।
तो ये डिफरेंट फार्मूलाज हैं, सारे ही फार्मूलाज इंपॉर्टेंट हैं। ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपका यंग्स रूल के अकॉर्डिंगली क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। तो यहाँ पे दस क्वेश्चंस आज के कंप्लीट होते हैं। That's all from my side. So thank you very much.